पशुपालक भाइयों, आपका जो पशुपालन है, पशुपालन में वृद्धि तभी होती है जब आप इन चार चीज़ों का ध्यान रखेंगे। पहला पॉइंट है, आपका जो डिलीवरी किया हुआ पशु है वह पशु समय के ऊपर कड़ यानी कि मैला उसकी पूरी छटाई कर दे, पूरा मैला गिरा दे, यानी कि उसके गर्भाशय की सफाई अच्छे से हो जाए। और दूसरा है, आपका पशु अच्छे से चरने लग जाए, खाने पीने लग जाए। तीसरा, आपके पशु का जो हाजमा है वह बहुत ही अच्छा और स्ट्रांग हो, रोमन प्रॉपर काम करे, रोमन के अंदर जो माइक्रोफ्लोरा होते हैं, लाइव एंजाइम होते हैं, उनकी संख्या बहुत अच्छी बढ़ जाए, ताकि आपका पशु जो भी खाए वह पूरा का पूरा उसके शरीर में लगे और गोबर में किसी भी प्रकार का भूसा, दाना, चारा या तूड़ा उस गोबर में ना आए, ना ही गोबर के अंदर बदबू आए। तो और चौथा जो पॉइंट होता है, चौथा पॉइंट है कि आपका पशु इन सभी चीज़ों के बाद में आपके पशु का जो दूध है, दूध की क्षमता लाजवाब रहे, पिछले लैक्टेशन से ज़्यादा दूध इस बार दे। तो दोस्तों, दूध की क्षमता को बढ़ाने के लिए और इन सभी चीज़ों को, जो पॉइंट मैंने पहले गिना है, इन सभी को सही रखने के लिए आपको घर से चार चीज़ें लेनी है और वह चार चीज़ें इस प्रकार हैं। पहला है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी आपको लेनी है 250 ग्राम, जीरा 250 ग्राम और अजवाइन 250 ग्राम। साथ में ही आपको ड्राई जिंजर लेना है। ड्राई जिंजर यानी कि सौंठ, सौंठ जिसको सूखी अदरक भी कहा जाता है, सौंठ लेनी है आपको 250 ग्राम। चार आइटम हो गए, चारों आइटम का वजन एक किलो हो जाता है। दोस्तों, एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, वरना तो आप फिर मुझे शिकायत करेंगे, और वह ध्यान आपको यह रखना है कि जो भी ये आइटम मैंने बताए ना, ये आपको पिसे हुए नहीं लेके आने बाज़ार से, क्योंकि बाज़ार के अंदर बहुत ही मिलावट चल रही है, आप पहचान भी नहीं पाएंगे, ऐसी ऐसी मिलावट बाज़ार में है। तो मेरी हाथ जोड़ के आपसे विनती है, सभी आइटम साबुत लाइए, थोड़ी सी मेहनत कीजिए घर पे, इन सभी को साबुत ला करके घर के ऊपर ही इनको ग्राइंड करके बारीक कर लीजिए। आपके पास मिक्सर ग्राइंडर भी है, औखली मोसली है, सभी पशुपालक भाई मेहनती होते हैं, वह आसानी से अपने इन सभी सामान का घर पे ला करके और इसका बारीक चूरन कर लेंगे और चूरन करके इसको एक अच्छे से टाइट बर्तन के अंदर आप भर के रख लीजिए। दोस्तों, दूध बढ़ाने से संबंधित हमारी और भी बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो थी, उसकी प्लेलिस्ट मैंने यहाँ आई बटन में आपके लिए लगा रखी है, इस आई बटन में जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा। अब जो आपने यह जो पाउडर बना के और एक कंटेनर में, एक डब्बे में जो पैक कर लिया था, अब इसको देना कैसे है उसको ध्यान से देखिएगा, चूक मत जाइएगा, वीडियो को पूरी देख के जाइए। अब आपको इसके अंदर से 50 ग्राम आपको पाउडर निकालना है सुबह। और इस 50 ग्राम पाउडर के अंदर ही आपको 100 ग्राम गुड़ मिला देना है। गुड़ दोस्तों एक दो साल पुराना हो तो बहुत अच्छा रहता है, उसका रिजल्ट शानदार होता है। और अगर आपको पुराना गुड़ नहीं भी मिले तो मजबूरी है, नया गुड़ ही ले लीजिए, नए गुड़ से काम चलाइए। इस 50 ग्राम पाउडर के अंदर आपको 100 ग्राम गुड़ मिलाना है सुबह के टाइम। सेम इसी तरह का नुस्खा आपको फिर से शाम के वक्त करना है। शाम को भी आपको 50 ग्राम ये पाउडर, 100 ग्राम गुड़, दोनों को मिक्स करके अपने पशु को दोनों टाइम खिलाना है। अब बहुत से पशुपालक कहते हैं कि खाली पेट खिलाएं या भरे पेट खिलाएं। मेरे भाइयों, चाहे आपका पशु खाली है चाहे भरे पेट है, आपको अपने पशु के पेट के अंदर यह नुस्खा पहुंचाना है, दोनों टाइम पहुंचाना है, किसी भी वक्त पहुंचा दीजिए, असर करे बगैर नहीं रहेगा ये। इसका असर इतना लाजवाब है, हमारे बड़े बुजुर्ग जो थे वह इसी नुस्खे को अपनाते थे और इसी नुस्खे से अपने पशुओं का जो दूध था और अपने पशुओं की जितनी भी बीमारियां थी उन सबको सिर्फ इस नुस्खे से दूर भगा देते थे। सिर्फ ये चार चीज़ें, तो सिर्फ चार चीज़ें अपनाइए, रेगुलर अपनाइए और आप देखेंगे कि आपका पशु कभी बीमार नहीं होगा, स्वस्थ रहेगा, अच्छे दूध की क्षमता देगा। <clears throat> बस आपको जड़ी बूटियों का सेवन करना है। हमारी और भी बहुत सी उपयोगी उपयोगी वीडियो हैं, वह आपको यहाँ स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे जाएंगी। इन वीडियो को भी आप देखिए, आपके पशुपालन में, डेयरी व्यवसाय में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट करने वाली हैं ये वीडियो। इन वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नमस्कार।